नितिष चाचा का नाम पहले नितिष चाचा रखा गया फिर पल्टुराम रखा गया अब इनका नाम महा पल्टुराम हो गया अब इनका घर वापसी है अब इनका कुछ नहीं होने वाला है जो हमारे नितिष चाचा है वो आलू है वो बैगन के साथ भी अच्छे लगते हैं म पटना में भयंकर ठंड के बीच राजनीती में गर्मा हटा गई है कयासो का बजार गर्म है राजनीती सरक कही जाने वाली वीर्चंद पटेल में चाय की सुस्की ले रहे हैं लोगों का जोस भी हाई है बीज़पी ऑफिस से लेकर जड्यू का रियाले तक कयासो का दोर जारी है मौझूदा राजनीती की स्थिती को देखते हुए हर पहलू पर लोग वीचार बिमर्ज करते हुए दिखाई दे रहे हैं ऐसे में जब हमने इन लोगों से इनका विचार जाना तो सबका यही कहना था कि यह बिहार में पहली बार थोड़ी हो रहा है आप देख रहे हैं जैसे चाय दुकान पर जैसे चूरा च्छना रहा है बस साम तक जो गर्मिया जो महौल है मौसम भी बहुत गर्माहट आ गया है और चूरा खाके हम लोग साम तक या कल तक आप कुछ अच्छा बिहार का देखिएगा और बदलाओ यहां निश्चित तौर पे होने जा रहा है सुसासन की सरकार बनने जा रही है फिर से फिर से एक बार सुसासन की सरकार पहले नहीं कि पहले तो देखिए रहे थे कि आप रात में निकलना भी मुश्किल लग रहा था बाइक से चलना भी मुश्किल लग चलते चलते मुबाइल छिन लेता था सब इसके लिए अब सुसासन की सरकार क्यों सकता पड़ गई है जो रूरी है यहां पिया जाए पुलटने दीजे जो भी फैसला होगा बिहार कहीं तुम फैसला और यह कोई नया बात भी नहीं है कि किसी को अच्छराज हो या इस हर्थ हो ठीक है ना कि यह हमेशा होते आया है राजनीती में और बिहार के तो आम तो आप जानने कि विणा गट बंधन आज तक किसी का सरकार यहां नहीं बना है और उनके पास कोई ओप्शन भी नहीं है ठीक है ना जो आगे का अगर उनको अच्छा राजनीती में रहना है और सर्भाइब करना है तो बीना भाजपः बीना भागवा के साथ हुए अब बिहार में जो देश का जो अभी मन बना लिया है नहीं मुम्किन है और नहीं है इसलिए आना ही आना है उनको और वो कहीं नहीं जा सकते हैं अभी कहा जाएंगे बाकि ऐसा सकता होगा ऐसा आए समय आगा तो वहाँ पर जरूभ पके सरह जहां पर पहले थी जंडा का कलर में सबसे पहला रंग कौन होता है भगवा और सबसे निचला रंग कौन सा होता है खड़ा तो भगवा रंग आप समझे कि बीजेपी है और जो हरा रंग है वह आप उसको आरजेडी माल लीजे एक्जामपल उदारन के तौर पर और बीज का जो जंडा है ना बीज का जो कलर है वो कौन सा कलर होता है वाई सफे उसको आप माल लीजिए जदिव अब यह आप देखिए कि यह दोनों कलर के बीच में रहता है यानि यह दोनों के बीच में एक मतलब पडिवर्तन के तौर पर रहता है और दोनों में समलित और समाहित रहता है राजनीती का ऐसी चीज है जो कभी कुछ भी हो सकता है वापस है उनका कुछ नहीं होने वाला है रही बात इलेक्षन की तो दोहजार पचीश में आरजेडी विहार से बहुमत से अपना सरकार बनाएगा और ये पुर्ण विश्वास है हमें है प स्क्राजाब पुलिटिक्स के जो हमारे नितीष चचा है वो आलू है वो प्रोटी अग Abg'tan के साथ ब्स अच्छे लगते हैं मटर के साथ अच्छे लगते हैं तमाटर के साथ अच्छे लगते हैं वो ऐसे इंसानी बिहार के लिए जो कोई भी सबजी कि इनकंप्लीट है उनके बगए बैगन के साथ बरी मिला जी उसमें भी आलू चाहिए आपको वो बैंडिंग एलिमेंट है तो उनका पुना घर वात्ती हो रहा है बात रही आलू की तो जब तक बिहार में रहेगा आलू तब तक रहेगा लालू सबसे पहले तो हम यही बिहार में भी राम राज आएगा आँ ही गया अलचल चल रही आने वाला है आपको क्या लगता है कि हर कोई बीजेपी को सपोर्ट करेंगा ही करेंगा चाहिए आप करें चाहिए हम करें चाहिए कोई वो करना ही करना है और इससे क्या होगा कि जदियू का अस्तित्र मीट ज जाएंगे तो कम से कम जदियू बहुत अच्छा काम कर रहा है कि वहां से गटबंदन तोड़कर और वह एंडिये के साथ गटबंदन करके अपना भविस्ति को सही जगह पे रख रहा है नहीं तो पता चलेगा कि जदियू के खाते में एक भी सीट ना आया MP का और उसके बाद आपको पता है क्या होना है